जम्मू कश्मीर में अनंतनाग में सेना ने दो आतंकियों को ढेर कर दिया है। शांगुस लाडनू के जंगल में सेना और आतंकियों के बीच सुबह एनकाउंटर शुरू हुआ। यहां पर तीन जवानों के छिपे होने की, तीन आतंकियों के छिपे होने की सूचना थी। एक आतंकी अभी भी छिपकर फायरिंग कर रहा है। जम्मू कश्मीर में 36 घंटे में ये तीसरा एनकाउंटर है। श्रीनगर और बांदीपुरा में भी सेना और आतंकियों के बीच में मुठभेड़ चल रही है। श्रीनगर के खानयार इलाके में सुबह एनकाउंटर शुरू हुआ था। सूत्रों के मुताबिक सेना के जवानों को यहां दो आतंकियों के छिपे होने की आशंका है। वहीं बांदीपुरा की पन्नेर इलाके में भी सेना के जवान और आतंकियों के बीच में मुठभेड़ चल रही है। यहां आतंकी जवानों पर रुक रुक कर फायरिंग कर रही है। एनकाउंटर की दोनों ही लोकेशन पर जम्मू कश्मीर पुलिस भी पहुंच गई है। इलाके को घेरकर सर्च ऑपरेशन चलाया जा रहा है। इलाके से गुजरने वाले वाहनों की जांच की जा रही है। ड्रोन से भी पूरे इलाके में निगरानी की जा रही है। इधर श्रीनगर के रावलपुरा इलाके में सेना का एक जवान एक्सीडेंटल फायरिंग के चलते शहीद हो गया। तो दो तस्वीरें हम आपको दिखा रही हैं। पहली तस्वीर श्रीनगर की, दूसरी तस्वीर जरा देखिए पन्नेर की, जहां पे मुठभेड़। आपको बता दें कि सर्च ऑपरेशन यहां पर किया जा रहा है। पूरे इलाके का ड्रोन के द्वारा जो है निगरानी हो रही है। दो आतंकी ढेर यहां पर और एक के द्वारा अभी भी फायरिंग की जा रही है। श्रीनगर के खानियार इलाके में मुठभेड़ की सूचना मिल रही है और उसी की तस्वीर हम आपको दिखा भी रही हैं।
इसकी तहकीकात होनी चाहिए कि ये कैसे है कि हुकूमत आ गई है और ये हो रहा है। मुझे तो शक है कि वो लोग तो नहीं कर रहे हैं जो इस गवर्नमेंट को डिस्टेबलाइज करने की कोशिश कर रहे हैं, नहीं तो क्यों नहीं पहले हो रहा था, आज क्यों, क्या वजह है? इसकी इंडिपेंडेंट इंक्वायरी होनी चाहिए।
मजगमा जो तो, तो नॉन।
हाँ, ये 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 सब एक, एक क्राइसिस पैदा करने की कोशिश कर रहे हैं।
तो आपने सुना भी होगा कि किस तरह से कहा कि जो लोग हैं जिनके द्वारा ये किया जा रहा है वो कहीं ना कहीं यहाँ पे माहौल बनाने की पूरी कोशिश कर रही हैं। और आपको बता दें कि बांदीपुरा के पन्नीर इलाके में मुठभेड़ तस्वीरें हम आपको लगातार दिखा रही हैं। हालांकि सर्च ऑपरेशन यहां पर जारी है, इलाके की निगरानी रखी जा रही है। ड्रोन के माध्यम से यहां पर निगरानी, तीन जगह पर एनकाउंटर, अनंतनाग में दो आतंकियों को ढेर कर दिया हमारे जवानों ने। इसके अलावा आपको जानकारी दे दें कि खानयार इलाके में भी मुठभेड़ जो है उसकी सूचना मिली है। दो आतंकियों के छिपे होने की आशंका है और इसी आशंका के चलते सर्च ऑपरेशन जारी है और जम्मू कश्मीर पुलिस भी मौके पर पहुंची है। इलाके को घेरकर सर्च ऑपरेशन किया जा रहा है। वाहनों की सघन तलाशी हो रही है। ड्रोन के माध्यम से पूरे इलाके की निगरानी भी हो रही है। तस्वीर आप देख भी सकते हैं कि किस तरह के फिलहाल हालात यहां पर बने हैं और सेना के द्वारा जो है मोर्चा यहां पर संभाला हुआ है। पूरा इलाके में सर्च ऑपरेशन किया जा रहा है। सर्च ऑपरेशन के साथ ही ड्रोन के माध्यम से इस पूरे इलाके की निगरानी रखी जा रही है और जम्मू कश्मीर पुलिस भी मौके पर मौजूद है।